हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त faqir chand बाबा आपके रूबरू एक बार फिर से। दोस्तों, अभी तक जितना भी हम, मैं अपना ज़्यादा ना समय गंवाते हुए आपको बता रहा था कि पिछले मैं संडे जो बीत चुका है, उस संडे को मैं जब एक दिन घूमने के लिए निकला था तो दर्शन के लिए मैं स्वांखे में, स्वांखे के लिए गया, जहाँ पे बाबा सिद्ध गौरी का स्थान है। कभी बात करेंगे उस स्थान के बारे में भी हम। तो दोस्तों, रास्ते में मैंने देखा, वाह यार, I am shocking, बहुत सारे लोगों ने सिद्धू को श्रद्धांजलि अर्पित की है जिस ढंग से, ठंडा पानी पिला करके, कुछ लोगों ने लंगर लगा करके। तो दोस्तों, कुछ के मैंने वीडियो डाले भी हैं और कुछ के वीडियो भी आने बाकी हैं। तो दोस्तों, अभी जो बात कर रहे थे हम सिद्धू मूसेवाले की, कि सिद्धू मूसेवाले को मेन चीज़ मेरा जो मोटिव है वो मोटिव यही है कि भाई उसको justice दिलाना है, justice दिलाना है हमने किसी भी तरीके से सिद्धू मूसेवाले को हमने उसको justice दिलाना है। क्योंकि यार आए मैं बहुत ही, मेरे पास वर्ड ही नहीं है अब रहे यार कुछ भी। जब मैं उसके सॉन्ग सुन रहा था, यकीन मानिए भगवान की कसम खा के कहता हूँ, आज मंगलवार का दिन है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा कि मैंने उसके सॉन्ग सुने ही नहीं थे कभी यार। शादियों में जाता था या कभी ऐसे जाता था तो थोड़े थोड़े वर्ड सुनता था, लेकिन मुझे अच्छे नहीं लगते थे रैप। लेकिन भाई जब मैंने उसके रैप ध्यान से सुने, बोलते हैं ना कि जब बंदा कोई चला जाता है दुनिया से तो उस वक्त उसकी अच्छाई जो होती है सामने नज़र आती है। तो वही हाल मेरे साथ हुआ। जब वो ज़िंदा था तो मैंने उसका एक भी सॉन्ग नहीं सुन पाया, लेकिन जैसे ही उसकी डेथ हो गई तो डेथ में लड़कों ने जो सोशल मीडिया पर डाले थे उसके सॉन्ग, तो जब मैंने वो सुने यार मेरे होश उड़ गए। मैंने बोला यार इस बंदे की कलम में दम था और सच्चाई थी, इसीलिए तो लोग पागल हो गई है, पूरा वर्ल्ड पागल हो चुका है उसके पीछे। और जब मैंने उसके ऑस्ट्रेलिया की एंट्री देखी यार, वाह यार क्या एंट्री थी यार, पंजाबी सिंगर की पहले एंट्री थी। ये तो आगे भाई भाई बात उसके तारीफ़ के ऊपर। अब बात करते हैं कि बड़ी अपडेट आ रही है ये सोशल मीडिया के ऊपर, वो ये आ रही है कि गोल्डी बराड़ को गिरफ्तार कर लिया है कनाडा पुलिस ने, और कनाडा पुलिस के रेड कॉर्नर के आधार पर उसको अब इंडिया ले आए हैं। इंडिया में लाए जहाँ पे उसको पूछताछ होगी। दोस्तों, मुझे गोल्डी बराड़ से कोई लेना देना नहीं है, बिश्नोई से कोई लेना देना नहीं है, उन शूटरों से कोई लेना देना नहीं है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बोला है <coughs> कि कोई भी बंदा जो है अपनी मर्जी से गैंगस्टर नहीं बनता है। कुछ लोग होते हैं जो शौक के तौर पे आते हैं, लेकिन दोस्तों हर गैंगस्टर के पीछे एक कहानी होती है। लेकिन मुझे गैंगस्टरों के हक में भी बोलने का कोई अधिकार नहीं है। सबसे बड़ी पीड़ा उस वक्त होती है जब हमारे संविधान के ऊपर उंगली उठती है। तो संविधान में हमारी पुलिस भी आती है, हमारे ऑफिसर भी आते हैं, आईपीएस भी आते हैं। तो अजीत डोभाल के ऊपर तरह तरह की जो टिप्पणियाँ कर रहे हैं लोग, उनसे मेरी गुजारिश है कि भाई आप लोगों की अजीत डोभाल साहब से क्या दुश्मनी है, क्यों आप उनके खिलाफ इतना जहर उगल रहे हो भाई? ये बात गलत है मेरे भाई। देखिए, हाथ जोड़ के विनती है मेरी आप लोगों से कि ये बात गलत है भाई। वो एक कानून का कानून का ऑफिसर है, लॉ एंड लॉ एंड order को मेंटेन करने वाला बंदा है यार। उसको जो ड्यूटी सौंपी जाती है वो ड्यूटी करता है। मैं इतना ही कहूँगा अजीत डोभाल जी के ऊपर। बाकी रही बात आपकी पर्सनल, उनके रंजिश क्या है, उनके साथ क्या नहीं है, उसको सिद्धू की मौत के साथ मत घसीटो। हमारा मेन मकसद जो है सिद्धू के कातलों तक पहुंचना है। कातलों तक कहने का मतलब ये नहीं है कि जैसे अभी पुलिस ने बड़े अच्छा काम किया है, वर्क किया है पंजाब पुलिस ने भी, लेकिन यही वर्क कहीं, यही जॉब उन्होंने सिद्धू की मौत से चंद मिनट पहले कर लेते तो शायद आज सिद्धू हमारे बीच भी होता। चलो मान लेते हैं कि उस वक्त तक वो नाकाबंदी भी कर लेते हैं तो आज गैंगस्टर जो है, जो शार्प शूटर हैं, वो हमारी गिरफ्त में होते। चलिए, देर आए दुरुस्त आए, बोल तो रहे हैं कि भाई short shooter short shooter short shooter जो हैं गिरफ्त में आ चुके हैं, अब उनसे पूछताछ हो रही है, रिमांड ले रहे हैं और सफलता भी मिल रही है। लेकिन दोस्तों यहाँ तक हमें चुप नहीं रहना है। हमारा मेन मकसद ये है कि भाई उस बंदे का कत्ल जो है किसने करवाया है और उन शार्प शूटरों ने और गोल्डी बराड़ ने किसके कहने पर करवाया है। दोस्तों गोल्डी बराड़, बिश्नोई गैंग, ये जितने भी गैंगस्टर हैं सुपारी, ये सभी के सभी डर्टी सुपारी किलर हैं। इनको पैसा दे दो, ये किसी के लिए भी काम करेंगे। इसलिए आज का जो वीडियो है मेरा, क्योंकि मैं सिद्धू मूसेवाले के ऊपर justice के लिए बात कर रहा हूँ, वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि किसी को मेरी बातें बहुत कड़वी भी लग रही होगी, लेकिन मैं वो इसलिए कह रहा हूँ आज आपसे कि हमने सिद्धू को justice दिलाना है भाई। हमने उस कातिल का चेहरा देखना है जिसने कत्ल करवाया है इन लोगों से, जिसने गोल्डी ब्राड गोल्डी बराड़ को पैसे दे करके बोला है, बिश्नोई को पैसे दे करके बोला है कि भाई आप इसका मर्डर करवा दो, क्योंकि बिश्नोई की और गोल्डी बराड़ की कोई उसकी पर्सनल दुश्मनी नहीं है। दोस्तों इसके पीछे बहुत बड़ा हाथ है। हमें वो बंदा चाहिए जिस बंदे ने इसको पैसे दिए, चाहे वो एक सेलिब्रिटी क्यों ना हो।
चाहे वो एक राजनेता क्यों ना हो, चाहे वो अभी नेता ही क्यों ना हो, हमें justice चाहिए बस, ताकि हमारी हिंदुस्तान गवर्नमेंट उस बंदे को पकड़ करके सबके सामने कानून के दायरे में रह कर उसको सज़ा दिलाए, ताकि दोबारा ऐसा कोई कांड हो ना सके और कोई जो लोग लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर सवाल या निशान करते हैं, लोगों का जो कानून व्यवस्था में है वो आस्था बनी रहे। तो इसी तरीके से मैं आपके साथ अगली वीडियो में भी आऊँगा और भी बहुत सारी बातें करेंगे, जैसे जैसे मुझे क्लू मिलते जाएंगे। बहुत अच्छा वर्क हो रहा है, लेकिन मेरे इस वीडियो को आप प्रॉमिस करो, मुझे कमेंट करके बताएंगे कि मेरे वीडियो आपको कैसे लगते हैं, अच्छे लगते हैं या बुरे लगते हैं, या फिर लाइक कीजिए मेरे वीडियो को, प्लीज़ शेयर भी कीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय भीम, जय भारत।